हेलो गाइस, स्वागत करता हूं गाइड अड्डा यूट्यूब चैनल में। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप इमेज को टेक्स्ट में कैसे कन्वर्ट करेंगे, वो भी एक ऐप की हेल्प से। ये ऐप आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और जान लेते हैं इस एप्लीकेशन के बारे में। जिस ऐप की हेल्प से हम इमेज को टेक्स्ट में कन्वर्ट करने वाले हैं उसका नाम है microsoft office। इसको हम गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेंगे। डाउनलोड करने के बाद इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपका microsoft office यहाँ से ओपन हो जाता है। इसके बाद आपसे कुछ परमिशन मांगेगा, आप उसको अलाउ कर देंगे। इसके बाद यहाँ से हम गेट स्टार्टेड पे क्लिक कर देंगे। गेट स्टार्टेड पे क्लिक करने के बाद इसके बाद आपसे साइन इन के लिए बोलेगा, आप साइन इन इन लेटर पे क्लिक कर देंगे। साइन इन इन लेटर पे क्लिक करने के बाद आपसे यहाँ से नेक्स्ट करेंगे। इसके बाद डोंट सेंड ऑप्शनल डाटा पे क्लिक करेंगे। इसके बाद क्लोज़ कर देंगे। इसके बाद आपका यहाँ से microsoft office यहाँ से ओपन हो जाता है। इसके बाद आप इमेज को टेक्स्ट में कन्वर्ट करने के लिए सबसे पहला प्रोसेस है, आपको जाना है सबसे पहले एक्शन पे जाना है। इसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा होगा image to text, इस पर क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आपसे कुछ परमिशन मांगेगा, आप उसको अलाउ कर देंगे। अलाउ करने के बाद आपका कैमरा यहाँ से ओपन होता है। इसके बाद आप कोई इमेज ले लेंगे, जैसे हमने ये इमेज को क्लिक कर लिया है। इस इमेज को हम सिंपली क्या करेंगे, इसको क्लिक कर लेंगे। इमेज के जिस पार्ट को हमको टेक्स्ट में कन्वर्ट करना है उसको यहाँ से हम इजीली क्रॉप कर लेंगे। यहाँ से क्रॉप कर लेंगे। इसके बाद क्रॉप करने के बाद यहाँ पे कंफर्म बटन पे क्लिक कर देंगे। कंफर्म बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ से प्रोसेसिंग होगा। इसके बाद आपका इमेज को टेक्स्ट में इजीली कन्वर्ट यहाँ से हो जाता है। देखिए यहाँ पे ऊपर में लिखा हुआ है when there is a fire, यहाँ पे टेक्स्ट में लिखा हुआ है when there is a fire. तो इस तरीके से आप काफ़ी आसानी से अपने इमेज को टेक्स्ट में कन्वर्ट कर सकते हैं। ये काफ़ी ईजिली हो जाता है जब आप पे कोई स्टूडेंट है, अगर उसका कोई इमेज कोई इमेज अगर लेना है, उसको टेक्स्ट में कन्वर्ट करके उसका नोट्स बनाना है, तो काफ़ी ईजिली इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बना करके आप काफ़ी ईजिली इसको नोट्स में बना सकते हैं और काफ़ी ईजिली इमेज को टेक्स्ट में कन्वर्ट करके आप एक नोट्स बना सकते हैं। जैसे हमको मान लीजिए नोट्स नोट्स बनाना है, तो इसको क्या करेंगे, सिंपली यहाँ से यहाँ से कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद हम यहाँ से बैक जाएंगे। बैक जाने के बाद आपका यहाँ से प्लस आइकन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे नोट्स पे क्लिक करेंगे। नोट्स पे क्लिक करने के बाद आपने जो इमेज को, जो टेक्स्ट को कॉपी किया था उसको यहाँ पे आप यहाँ से पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद आपका देखिए यहाँ से पेस्ट हो गया। आप यहाँ से इजीली इसका कलर भी चेंज कर सकते हैं। आप यहाँ से इजीली इसका इसका बैकग्राउंड का कलर यहाँ से चेंज कर सकते हैं। इसके बाद आप मान लीजिए कोई और इमेज है, उसको टेक्स्ट में कन्वर्ट करके उसको यहीं पेस्ट करना चाहते हैं, तो इसके लिए बैक जाएंगे यहाँ से। इसके बाद एक्शन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद फिर दोबारा image to text में जाएंगे। इसको सिंपली यहाँ से कैप्चर कर लेंगे।
कैप्चर करने के बाद जितना पार्ट आपको क्रॉप करना है, जितना पार्ट आपको टेक्स्ट में कन्वर्ट करना है, उसको यहाँ से क्रॉप कर लेंगे। हमने आसानी से इजीली इस, इसको क्रॉप कर लिया। क्रॉप करने के बाद इसको कंफर्म कर लेंगे। कंफर्म करने के बाद आपका यहाँ से प्रोसेसिंग होगा। इसके बाद इसको ईजिली टेक्स्ट में कन्वर्ट कर देगा। जैसे देखिए यहाँ पे टेक्स्ट में कन्वर्ट, यहाँ पे लिखा है सेल्स आर जनरली माइक्रोस्कोपिक, ऊपर भी लिखा हुआ है सेल्स आर जनरली माइक्रोस्कोपिक। ये मेरा, ये मेरा इमेज है और ये मेरा टेक्स्ट है, ठीक है। इसको यहाँ से कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद फिर बैक जाएंगे। बैक जाने के बाद आप फिर यहाँ से होम बटन पे क्लिक करेंगे। होम बटन पे क्लिक करने के बाद जहाँ पे आपका नोट्स बना हुआ है उस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद उसको, उस टेक्स्ट को यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। यहाँ से एक मेरा कंप्लीट नोट्स तैयार हो जाता है। अगर मान लीजिए कोई पार्ट्स, कोई लाइन, कोई वर्ड आपको इसमें डिलीट करना है, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको बनानी है, तो उस कोई पार्ट इसमें आपको डिलीट करनी है, रिमूव करनी है, तो उसको सिंपली उसको क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ से ईजिली इसको रिमूव करके एक कंप्लीट नोट्स बना सकते हैं। तो इस तरीके से आप किसी भी इमेज को टेक्स्ट में कन्वर्ट कर सकते हैं। अगर मान लीजिए आपका इमेज अगर गैलरी में है तो उसको आप कैसे टेक्स्ट में कन्वर्ट करेंगे। सिंपली जाना है आपको एक्शन पे। एक्शन पे जाने के बाद आपका यहाँ से जाना है image to text में जाना है। image to text में जाने के बाद आपका यहाँ से देखिए यहाँ पे आप एक आइकन दिख रहा होगा गैलरी का, तो गैलरी पे क्लिक कर देंगे। गैलरी पे क्लिक करने के बाद जो आपको इमेज आपको टेक्स्ट में कन्वर्ट करना है उसको आप यहाँ पे आप यहाँ से इसको सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद आपका इमेज यहाँ से ईजिली टेक्स्ट में, जैसे अब अगर कोई इसमें क्रॉप करना है तो आप इजीली क्रॉप कर लेंगे। इसके बाद कंफर्म बटन पे क्लिक कर देंगे। कंफर्म बटन पे क्लिक करने के बाद आपका यहाँ से इमेज को टेक्स्ट में ईजिली कन्वर्ट हो जाएगा। इस तरीके से आप किसी भी इमेज को टेक्स्ट में ईजिली कन्वर्ट कर सकते हैं। अगर मान लीजिए इसको भी वहीं पे वहीं नोट्स पे आपको पेस्ट करना है तो कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद आपका यहाँ से जाएंगे बैक में, फिर होम में जाएंगे। इसके बाद इसको यहाँ पे ईजिली इसको पेस्ट कर देंगे, यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। तो इस तरीके से आप एक कंप्लीट नोट्स बना सकते हैं। और इसको आप फिर कहीं अगर सेंड करना चाहते हैं, कोई शेयर करना चाहते हैं, तो इस पर इस शेयर वाले बटन पर क्लिक करके आप यहाँ से ईजिली इसको शेयर कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप किसी भी इमेज को टेक्स्ट में कन्वर्ट कर सकते हैं और इससे काफ़ी फ़ायदा होगा। अगर आप, आप में से काफ़ी लोग अगर स्टूडेंट्स हैं तो उसको काफ़ी फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि अगर बुक्स पढ़ रहा है उसमें कोई आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट लग रहा तो उसका आप इमेज बना करके इस टेक्स्ट में कन्वर्ट करके उसको एक साथ कंप्लीट नोट्स बना करके उसको बाद में रिवीजन के लिए आप यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप इमेज को टेक्स्ट में कन्वर्ट कर, कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसको आप सब्सक्राइब कर लीजिए।